Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल online shikshan पर। मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गणित विषय के DIKSHA APP पर जो आपका कोर्स अवेलेबल है उसके एम सी क्यू वाले असाइनमेंट्स को कंप्लीट करने वाले हैं। यानी अगर आपको मैं बताना चाहूँगी कि जो फर्स्ट असाइनमेंट है मैथ्स का वो मैं आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। आज हम क्या करेंगे, आज हम असाइनमेंट नंबर टू से लेकर के और सिक्स तक, ठीक है, ये सभी कंप्लीट करेंगे। यानी पांच असाइनमेंट इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं, असाइनमेंट नंबर टू से लेकर सिक्स तक, ठीक है। और बाकी बचे असाइनमेंट हम कल पूरा करेंगे। आप सभी जानते हैं कि मैथ्स में पैंतालीस असाइनमेंट है, तो संख्या कम नहीं है, तो सभी को सोल्व करना पड़ता है, फिर आपको उसके बाद कराना पड़ता है। तो इसीलिए आज हम पांच असाइनमेंट काफ़ी है, पांच कंप्लीट करेंगे। और अगर आपका पिछला किसी भी सब्जेक्ट का असाइनमेंट रहता है तो सभी सब्जेक्ट मैं आपके पूरे करवा चुकी हूँ, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे सभी सब्जेक्ट्स के असाइनमेंट्स, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन आप यहाँ पर देखेंगे, समानुपात आपका जो यूनिट है उसी से बना हुआ है कि x ratio three, x अनुपात तीन समानुपात बारह अनुपात x। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपसे पूछा गया है गाइस कि x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है आपको यहाँ पर। तो कैसे करते हैं, ये प्रकाश सर आपको अनुपात समानुपात वाला चैप्टर पढ़ा चुके हैं बहुत अच्छे से, रेशो एंड प्रोपोर्शन का। तो अगर आपने नहीं देखा है उसे देखना, आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट पूरा बेसिक से क्लियर हो जाएगा बहुत ही ईजी वे में, ठीक है। चलिए मोटा मोटा मैं आपको बता दूं कि इसको सोल्व कैसे करना है। इसमें क्या होता है, ये बाहरी पद है, ठीक है, और ये मध्य पद है। मध्य पद की मध्य पद के साथ गुणा करनी है और बाहरी पद की बाहरी पद की। तो x की x में करेंगे तो क्या हो जाएगा, x square, और बारह की किस में करेंगे, तीन में गुणा करेंगे, ठीक है। तो बारह तिया कितना हो जाएगा, छत्तीस, और ये x square, square हटेगा तो इधर क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, ठीक है। तो फिर x की वैल्यू कितनी आएगी फ्रेंड्स, छः आ जाएगी। इस प्रकार हमने इसको सोल्व करते हुए इसका आंसर क्या आएगा, छः आ जाएगा, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इस प्रकार से हमें करना होगा। आप क्लास लीजिए, आप सभी क्वेश्चन को खुद ब खुद लगा लेंगे, ठीक है। बहुत ही इजी वे में प्रकाश सर आपकी सभी मैथ्स की क्लासेस पूरी करवा रहे हैं। पाँच छः यूनिट आपकी हो चुकी है, टेस्ट भी सर ने लिया और बहुत अच्छे से आपने सभी के आंसर भी किए। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी विद्यालय में छात्र छात्राओं का अनुपात तीन अनुपात दो है, ठीक है। आगे पूछा गया है यदि छात्रों की संख्या एक सौ बीस है तो उस विद्यालय में विद्यालयों विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी होगी, ठीक है। यानी आपको छात्र और छात्राओं का अनुपात दिया गया है और यहाँ आपसे पूछा गया है कि विद्यार्थियों की कुल कितनी संख्या होगी। इसको मैं ऐसे ही बता देती हूँ, इसका आंसर दो सौ आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपसे फिर से सेम क्वेश्चन पूछ लिया गया है जैसे हमने पहले किया था। यहाँ पर समानुपात दिया गया है और इसमें आपसे x का मान पूछा गया है, तो कैसे करना है, वही सेम है कि जो मध्य अनुपात है, मध्य आपके अंक दिए गए हैं इनकी आपस में गुणा करेंगे और बाहरी पदों की आपस में गुणा करेंगे, तो आठ दूनी सोलह, सोलह का अंडर रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, जल्दी से बताइए, चार आ जाएगा, चार चौक सोलह, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है निम्न में निम्न में से सत्य कथन है कौन सा? Option number A B C D, तो डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ये सभी सम, समानुपात में है। ऑप्शन नंबर डी में जितने भी आपको दी गई है संख्याएं ये समानुपात में है। अगला प्रश्न है पंद्रह अठारह पैंतालीस रेशो एक्स में एक्स का मान ज्ञात करना है, तो वही सेम चीज़ आपको फॉलो करनी है, मध्यपातों की आपस में और बाहरी पदों की आपस में गुणा करनी है। तो इस प्रकार से जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा इसमें चौवन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल भी समय नहीं लगाएंगे क्योंकि बहुत जल्दी से हमें पूरा करना है सभी असाइनमेंट्स। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कल्पना ने बीस बीस में चार कलम खरीदे, बीस रुपए ही हो गए, चार कलम खरीदे और अनुराधा ने अस्सी में सोलह कलम खरीदे, तो इसमें आपको बताना है कि किसके कलम सस्ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जब हम इनका मूल्य निकालेंगे तो दोनों का समान मूल्य आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है यदि छः अठारह एक्स और पंद्रह समानुपात में है तो x की x का मान बताइए, तो आपको इसको अनुपात में रख लेना है समानुपात करके, फिर आपकी अठारह की x में गुणा और पंद्रह की छः में, तो कैसे होगा, चलिए करते हैं। छः गुना पंद्रह अपॉन में आ जाएगा अठारह, इधर x बचेगा, तो इसको जब हम इसकी वैल्यू निकालेंगे छत्तीस अठारह और तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, पाँच आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा, पाँच। तो पाँच कहाँ है ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी। इस तरीके से हम इसको चूज करेंगे और यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। गाइज आपको बहुत ही इजी ट्रिक और मेथड दोनों के साथ आपको सिखाया जा रहा है क्लास में, इसीलिए मैं सभी प्रश्नों को एक एक करके सोल्व नहीं करा रही हूँ, कोई कोई आपको सोल्व करवाऊंगी, ठीक है, और बहुत ही अच्छे मेथड से। आगे इसमें पूछा गया है आपसे समानुपात में नहीं है, क्योंकि ये समानुपात में क्यों नहीं है ये संख्या है, ये आपसे पूछा गया है यहाँ पर। तो चलिए पता करते हैं, यहाँ कोई बाहरी पद नहीं है, नहीं भाई बाहरी पद तो है। मध्य पदों का गुणनफल आठ है, तो चार दूना आठ, चार तीन बारह, यह भी नहीं है, इसका रीज़न बिल्कुल नहीं है ये। और तीसरा ऑप्शन में क्या है, बाहरी पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल नहीं है, बिल्कुल सही। समानुपात में क्या होता है, बाहरी पदों का गुणनफल मध्य पदों के गुणनफल के बराबर होना चाहिए, तभी वे समानुपात में होते हैं। ठीक है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, यदि चार शून्येतर संख्याएं ए बी सी डी हो तो इनके समानुपाती होने का प्रतिबंध है। क्या है इनमें से, क्या कौन सी इक्वेशन सही होगी, आपको यहाँ पर ये चूज करना है। ठीक है, तो आप जानते हैं कि इसमें क्या करते हैं हम, यदि हमें इसे समानुपात में बनाना है तो मध्य पदों की आपस में और बाहरी पदों की आपस में गुना। तो अब आप ये देखिए ऑप्शन में कौन सा सही है जिसमें ए की डी के साथ गुना हो और बी की सी के साथ, कौन से पहले में ऐसा है? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप ये देखिए दूसरा ऑप्शन देखेंगे, ए गुणा डी यानी बाहरी पदों की गुणा, फिर बराबर है सी प्लस डी, बी गुणा सी, ठीक है, यानी मध्य अनुपात जो दिए गए हैं इनकी आपस में गुणा की गई है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये इसकी बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, यदि पाँच अनुपात छः समानुपात एक्स अनुपात अठारह हो तो एक्स का मान क्या होगा। बहुत ईजी है, चलिए फटाफट से यही इसको सोल्व करती है। छत्तीस अठारह और पाँच दिया पंद्रह, पंद्रह इसका आंसर आ जाएगा। ये लीजिए बहुत ही आसानी से। तो फटाफट से बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, समानुपात एक अनुपात दो समानुपात चार अनुपात आठ में आपको बताना है कौन सी जो इसका ऑप्शन है वो सेटिस्फाई करता है इक्वेशन को। एक व दो बाहरी पद है, बिल्कुल नहीं, दो तो मध्य पद है। एक व आठ बाहरी पद है, हाँ बिल्कुल है, ठीक है। एक और आठ क्या है इसमें, बाहरी पद, और दो और चार क्या है, ये मध्य अनुपात मध्य पद है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं दोस्तों, सभी प्रश्नों के उत्तर हमने दे लिए, ग्यारह प्रश्न थे इसमें। अब सबमिट करते हैं, अपना स्कोर जानते हैं। ठीक है गाइज, चलिए सबमिट कर देते हैं। ये यहाँ पर स्कोर भी नहीं दिखाया, एक सेकंड रुकिए आप। सो गाइज हमारे सभी प्रश्न बिल्कुल एकदम सही है, सभी प्रश्नों का सही सही उत्तर हम यहाँ पर दे चुके हैं। ठीक है, तो सभी प्रश्न एकदम सही हो गए हैं। अब हम अगला असाइनमेंट पर चलेंगे जो असाइनमेंट नंबर आपका थ्री होगा, और उसको फटाफट से पूरा करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तीसरे असाइनमेंट का पहला प्रश्न आपके सामने है, जिसमें आपसे पूछा गया है यदि अस्सी मीटर कपड़े का मूल्य छह सौ चालीस रुपये है तो सत्रह मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात करें। कैसे ज्ञात करेंगे, कैसे करेंगे? पहले हम क्या करेंगे, अस्सी मीटर कपड़े का मूल्य दिया गया है छह सौ चालीस, तो हम एक मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात करेंगे तो छह सौ चालीस बटे अस्सी, ठीक है, जीरो से जीरो कट गया, आठ से इसको काटेंगे तो क्या आएगा, आठ दून सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौबीस चालीस, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्तर उनचास, आठ आठ छप्पन, आठ आठ चौंसठ, तो यहाँ आठ आ जाएगा। ठीक है, एक मीटर कपड़े का मूल्य कितना हो गया, आठ रुपये। अब आठ की हमें कितने का, अब हम एक मीटर का पता चल गया आठ रुपये, तो सत्रह मीटर का कितना होगा, सत्रह गुने आठ, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई इसका जो है एक सौ छत्तीस रुपये, एक सौ छत्तीस रुपये का सत्रह मीटर कपड़ा होगा। ठीक है, एक सौ छत्तीस रुपये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पर चलेंगे जिसमें आपसे देखते हैं क्या पूछा गया है। तीन पुस्तकों का मूल्य छत्तीस रुपये है तो बारह पुस्तकों का मूल्य क्या होगा। वही सेम क्वेश्चन, तीन पुस्तकों का मूल्य छत्तीस रुपये है तो एक पुस्तक का कितना होगा, छत्तीस बटे तीन, क्या हो जाएगा, बारह रुपये। एक पुस्तक का मूल्य कितना, बारह रुपये, तो बारह का पूछा गया है तो गुणा बारह कर देंगे, बहुत सिंपल, कितना आ जाएगा, एक सौ चवालीस। एक सौ चवालीस बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा गया है तीन लिफाफों का मूल्य पंद्रह रुपये है तो उनतीस लिफाफों का मूल्य ज्ञात करें। सेम क्वेश्चन है, आपको इसी तरीके से करना है। चलिए करें। आपसे तीन तीन का दिया गया है, एक का निकाले पहले, तो पंद्रह ती, तीन पंजे पंद्रह, पाँच हो गया, उनतीस गुणा पाँच करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका एक सौ पैंतालीस। दोस्तों एक सौ पैंतालीस तो आपको ऑप्शन में भी नहीं दिया गया है, तो यानी इसके ऑप्शंस यहाँ पर गलत दिए गए हैं। हम इसमें से गलत करें, आपकी मर्जी है, आप चाहे तो कोई सा भी चुन सकते हैं, क्योंकि इसमें ऑप्शन ही गलत दिए गए हैं। इसका आंसर एक सौ पैंतालीस आएगा जो कि ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम ये वाला चूज़ कर लेते हैं, गलत होगा तो कोई बात नहीं, वैसे तो इसमें सही ऑप्शन दिया ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, या फिर आप चाहे तो उसको स्किप कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि पांच पुस्तकों का मूल्य साठ रुपये है तो बारह पुस्तकों का मूल्य क्या होगा। सेम क्वेश्चन, पहले साठ को पाँच से डिवाइड करेंगे तो एक पुस्तक का मूल्य आ जाएगा, ठीक है, फिर बारह आ जाएगा, फिर बारह पुस्तकों का मूल्य बताना है तो बारह की बारह में गुणा करेंगे तो एक सौ चवालीस। ठीक है, आप बिना लिखे पेन उठाए भी इन क्वेश्चनों को कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगला है, पुस्तकों की संख्या बढ़ाने पर उनके मूल्य का बढ़ना किस प्रकार का संबंध है। तो यदि आपसे कहा जाए कि भाई हमने पुस्तकों की संख्या बढ़ाई है, उसके साथ साथ मूल्य भी बढ़ाया है, तो ये सिचुएशन कैसी है, अनुलोम है, प्रतिलोम है, या दोनों। अनुलोम यानी एक ही साथ दोनों एक ही दिशा में बढ़ रहे हैं, प्रतिलोम होता तो एक बढ़ रहा है एक घट रहा है, ऐसी सिचुएशन होती। तो कौन सी है ये, दोनों एक दिशा में बढ़ रहे हैं तो यानी अनुलोम। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट है।
एक कार तीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से चलती है तो एक घंटे के पश्चात वह कितनी दूरी तय करेगी? इसका क्या होगा, इसमें आपको दोस्तों आपका फॉर्मूला लगेगा distance is equal to speed into time. ठीक है, इस तरीके से करके आप इसको निकालेंगे तो इसका प्रश्न उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ आठ किलोमीटर। प्रकाश सर आपकी प्रत्येक चैप्टर की क्लास ले रहे हैं, आपको सब समझाया जाएगा एक एक क्वेश्चन। आप कहेंगे तो आपके जितने भी इस ऐप में, DIKSHA APP में जितने बहुविकल्प दिए गए हैं इनको भी इंक्लूड कर दिया जाएगा, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से ये भी महत्वपूर्ण है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, यदि चार किलोग्राम चाय की कीमत चार सौ पचास रुपये है तो बारह किलोग्राम की चाय की कीमत बताइए। तो वही सेम क्वेश्चन फिर से रिपीट होता है। चलिए अब आप करके देख लीजिएगा, मेथड मैं आपको बता चुकी हूँ, इसका आंसर आएगा बारह सौ साठ रुपये, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, दो राशियां x और y अनुलोम समानुपाती है, अनुलोम यानी सेम, तो x बटे y का मान क्या होगा? सदैव एक जैसा होगा या बदलता रहेगा या दोनों या इनमें से कोई नहीं? दोस्तों क्योंकि अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था अनुपात, उसमें आ, आपको बताया था मैंने कि समान अनुलोम और प्रतिलोम में अंतर बताया था। अनुलोम क्या होता है? सदैव एक जैसा होता है, एक ही दिशा में बढ़ता है, और प्रतिलोम में क्या होता है? विपरीत होता है। तो यानी अनुलोम की बात की गई है तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होएगा होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं जहां आपसे पूछा गया है गाइज, अनुलोम समानुपात में दोनों राशियों में तीर का निशान लगते हैं कैसे? एक सीध में लगेंगे, अभी तो लगा के दिखाया, बिल्कुल। अनुलोम का अर्थ होता है सीधा, उल्टा, दोनों इनमें से कोई नहीं, तो सीधा होता है, प्रतिलोम का होता है उल्टा। तो अब हमने सभी प्रश्नों के उत्तर दे दिए हैं, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं किया है। सबमिट करते हैं और स्कोर जानते हैं। क्वेश्चन आप सभी जानते हैं कि उसका आंसर गलत दिया गया। सो गाइज स्कोर आपके सामने है, हमने नौ प्रश्नों के उत्तर बिल्कुल सही दिए हैं और एक प्रश्न आप सभी जानते हैं कि हमने उसको आ, उसका आंसर ही आपके ऑप्शंस में नहीं था, तो इसीलिए क्वेश्चन वहाँ पर हमारा यहाँ पर मिस हुआ है। ठीक है, तो चलिए अब हम आगे चलते हैं, अगले असाइनमेंट पर चलते हैं, असाइनमेंट नंबर फोर, और उसको पूरा करते हैं जल्दी जल्दी। तो चौथे असाइनमेंट की शुरुआत करते हैं जिसका पहला प्रश्न आपके सामने है, किसी काम को करने में मजदूर की संख्या एवं लगने वाले समय में क्या संबंध है, वो बताना है आपको। तो अनुलोम संबंध है या प्रतिलोम संबंध है, तो कैसा होगा यदि मजदूरों की संख्या बढ़ेगी तो कैसी इक्वेशन बनेगी? यदि हम किसी काम को करने में मजदूरों की संख्या को बढ़ाते हैं, यदि ज़्यादा लोग काम करेंगे तो समय ज़्यादा लगेगा या कम लगेगा? कम लगेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो समय कम लगेगा, तो ये कैसी सिचुएशन बन गई? ये सिचुएशन विपरीत वाली बन गई, और विपरीत किस में होता है? प्रतिलोम संबंध में। आगे समझ क्यों ऐसे हुआ? बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, प्रतिलोम अनुपाती शब्द में तीर का निशान दोनों राशियों में किस प्रकार लगते हैं? अभी हमने आपको लगा करके दिखाया, विपरीत सीध में लगते हैं। तो अगला प्रश्न आ जाएगा, जब एक राशि बढ़ने पर दूसरी राशि घटे तो कौन सा संबंध होता है? प्रतिलोम।
ये तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी आपको ऑप्शन से ही, ठीक है। प्रतिलोम का अर्थ होता है कैसा? सीधा, उल्टा, दोनों तरफ या इनमें से कोई नहीं, तो बिल्कुल सही उल्टा होता है। अगला प्रश्न है, किसी सेना के पास चार सौ पचास सैनिक के लिए सोलह सप्ताह का भोजन था, छह सप्ताह बाद पचास सैनिक और आ जाते हैं, अब भोजन कितने सप्ताह तक चलेगा? तो वर्क एंड टाइम वाला क्वेश्चन आपका आ गया है। प्रकाश सर आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट से समझाएंगे, यहाँ पर मैं आपको आंसर बता देती हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी नाइन, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, एक मैदान में सफाई करने में दस आदमियों को छः दिन लगते हैं, ज्ञात कीजिए उसी मैदान को साफ करने में चार आदमियों को कितना समय लगेगा। ठीक है, तो ये तो आप सभी जानते हैं कि कम आदमी है तो यानी ज़्यादा समय लगने वाला है, और कितना लगेगा? आंसर है ऑप्शन नंबर डी पंद्रह दिन। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारह आदमी किसी काम को पैंतालीस दिन में पूरा करते हैं तो अट्ठारह दिन में काम पूरा करने के लिए कितने आदमियों की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला दोस्तों क्या होता है, M one D one W one बराबर होता है M two D two W two, इस तरीके से करके। ठीक है, तो M मतलब मैन होता है, मैन कितने दिए गए हैं इसमें, पहले बारह थे और कितने दिन में काम पूरा करते थे, पैंतालीस दिन में, बराबर कितना हो जाएगा, मान लेते हैं एक काम को एक चाहे तो लिखो या ना लिखो क्योंकि दोनों तरफ सेम होगा तो कट जाएगा। यहाँ पूछा गया है अट्ठारह दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमियों की आवश्यकता पड़ेगी, तो यहाँ पर एम टू मान लो, यही तो हमें निकालना है कि कितने आदमियों की आवश्यकता पड़ेगी। अब चलिए इसको यहाँ पर हम क्या करेंगे, आप अट्ठारह को यहाँ डिवाइड में ले जाएंगे और उसको काटा पीटी करेंगे तो क्या आंसर आ जाएगा, जल्दी से बताइए सोल्व करके, तो तीस आ जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, यदि दस पुरुष किसी काम को बीस दिन में करते हैं तो बताइए आठ पुरुष उस काम को कितने दिन में करेंगे। आठ पुरुष करेंगे पच्चीस दिन में, सही जवाब हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। आठ आदमी एक काम को चौबीस दिन में करते हैं तो सोलह आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर आपका कम समय लगने वाला है, लेकिन कितना लगेगा, बारह दिन का समय। अगला प्रश्न है, बारह आदमी किसी कार्य को पैंतालीस दिन में करते हैं तो अट्ठारह दिन में उसी कार्य को करने के लिए कितने दिन कितने दिन की आवश्यक कितने आदमियों की आवश्यकता होगी। ठीक है, यहाँ पर दिन में दिया गया है लेकिन आदमी पूछा गया था, तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है क्वेश्चन, लेकिन तीस आदमियों की आवश्यकता होगी, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलिए इसको सबमिट कर देते हैं और अपना स्कोर चेक करते हैं, हमने क्या सभी प्रश्नों के उत्तर सही दिए हैं। तो इसके लिए हमें डाटा को सर्वर पर पहुंचाना होगा और देखना होगा स्कोर कितना हुआ है। हमने सभी प्रश्नों के एकदम सही उत्तर दिए हैं।
यहीं इसी के साथ आपका चौथा असाइनमेंट कंप्लीट होता है और हम बढ़ते हैं पांचवें असाइनमेंट की ओर। गाइज अगर आपने अपनी भागीदारी नहीं दिखाई है लाइक करके वीडियो को तो ज़रूर दिखाए, ठीक है। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो सभी अपना प्रेशर कम कर पाए असाइनमेंट का, क्योंकि अभी रिटर्न असाइनमेंट भी आपको पैंतालीस के पैंतालीस पूरे करने हैं। तो उसके लिए हम आपकी हमेशा मदद करने के लिए तत्पर रहेंगे। आपको भी थोड़ा सा हमें प्रोत्साहित करना होगा लाइक करके। ओके फ्रेंड्स, चलिए अगले असाइनमेंट पर चलते हैं, असाइनमेंट नंबर फाइव। तो पांचवें असाइनमेंट का पहला प्रश्न आपके सामने है एकदम, जिसमें फिर से आपसे अनुपात समानुपात से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पूछा है आपसे कि पंद्रह अनुपात आठ समानुपात आठ अनुपात x का मान बताइए। तो यहाँ पर x होना चाहिए थे, फिर से मिसप्रिंट हुआ है, कोई बात नहीं, हम इसको करेंगे। तो आपको इसमें क्या करना होगा, आठ की गुणा करनी होगी छः में और पंद्रह की x में, और फिर इसको जब हम क्या करेंगे, इसको हम मल्टीप्लाई करके और आपस में फिर डिवाइड करेंगे, काट पीट के इसका आंसर आने वाला है आपका थ्री पॉइंट टू। ठीक है, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक बटे बारह और एक बटे पिछहत्तर का मध्य अनुपाती बताना है। तो ये वाला चैप्टर आपको प्रकाश सर बहुत अच्छे से करा चुके हैं। कैसे बताया था सर ने आपको कि जैसे मध्य अनुपाती निकालना है तो आपको दो ही दो ही संख्या यहाँ पर दी गई है, तो कैसे निकालेंगे, एक बटे बारह अनुपात एक्स समानुपात एक्स अनुपात एक बटे पिछहत्तर, इस प्रकार करके आपकी इन दोनों की आपस में गुणा करेंगे, इन दोनों की आपस में टू एक्स हो जाए, एक्स स्क्वायर हो जाएगा सॉरी, और यहाँ पर इन दोनों की आपस में करेंगे। तो इस प्रकार से आपको इसको सोल्व करना है। आंसर क्या आएगा वो देखिए, एक बटा तीस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगर दोस्तों आपको ये इस तरह के प्रश्न सोल्व करने नहीं आते तो क्लास ज़रूर लीजिए, बहुत ही आसान ढंग से आपको समझाया जा रहा है आपकी क्लास में। प्रत्येक सुबह साढ़े आठ बजे अब उसका समय रखा गया है क्लास को, क्योंकि आठ बजे थोड़ा ज़्यादा जल्दी हो रहा था, आप सभी लोगों को इतनी जल्दी उठने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो साढ़े आठ बजे बिल्कुल सही समय है, तो उस वजह से आप थोड़ा जल्दी भी उठेंगे तो और अच्छी बात है। अब चलिए प्रश्न पर ध्यान देते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है पाँच पंद्रह एक्स एक सौ पाँच समानुपाती है तो x का मान बताइए। तो वही जैसे हम पहले से करते आ रहे हैं, पंद्रह की x में गुणा करेंगे और एक सौ पाँच की पंद्रह में, ऐसे करके हमें आंसर निकालना होगा। इसका क्या आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा गाइस पैंतीस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पाँच अनुपात पाँच समानुपात x अनुपात पैंतालीस में x का मान होगा, कैसे करेंगे, यहाँ पर इसकी गुणा इसमें, इसकी गुणा इसमें, तो इसका मतलब ये है कि ये आपस में डिवाइड होने वाले हैं, इनको यहीं पर काट देते हैं, आपको यहीं से आपको x का आंसर मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल फास्ट कैलकुलेशन करने के लिए आपको क्लास ज़रूर देखनी चाहिए। इसी तरह से आपको सर समझाते हैं इससे भी अच्छी तरीके से। ठीक है, मैं तो आपको बाकी सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ, लेकिन प्रकाश सर मैथ्स के लिए ही है आपके स्पेशली, तो बहुत अच्छे से आपको पढ़ा रहे हैं, ज़रूर देखिए।
तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा। हमने सोल्व भी कर लिया बातों बातों में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका पैंतीस रुपये को तीन अनुपात चार के अनुपात में विभाजित कीजिए। कैसे करेंगे इसको, तीन अनुपात चार के अनुपात में आपको विभाजित करना है। क्या आंसर आ जाएगा, पंद्रह और बीस। ठीक है, जब हम इस रेशो में इसको बांटेंगे तो क्या आ जाएगा, पंद्रह और बीस। कैसे आएगा ये, चलिए बांट के दिखाते हैं आपको। आपको पैंतीस को पहले तीन का अनुपात करेंगे और इन दोनों को इन दोनों को आपस में ऐड करेंगे तो कितना टोटल कितना अनुपात है ये, चार पाँच छः सात, सात सात बजे पैंतीस, तो पाँच तिया कितना हो जाएगा पंद्रह, पहली संख्या आ गई। अब दूसरे क्या है चार, तो पाँच चौक बीस, दूसरी बीस आ गई। ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आगे अगला प्रश्न है सोलह एक्स एक सौ चवालीस वितानुपात में है तो x का मान बताइए। इसका क्या आपका आंसर होगा, इसका आंसर आएगा दोस्तों आपका अड़तालीस। ठीक है, इसी तरीके से करने हैं जैसे मैं आपको अभी बताती हुई आ रही थी। यहाँ पर आपको द्वितीय अनुपाती ज्ञात करना है, यानी यहाँ पर आपको दूसरे नंबर की जो यहाँ पर वैल्यू होनी चाहिए, यहाँ पर आपको x मानना पड़ेगा और बाकी पूरा प्रोसेस सेम रहेगा। क्या आएगा इसका answer, option number B twelve आ जाएगा। आप करके देखना चाहते हैं तो बिल्कुल देख सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ आपसे पूछा गया है तीन, बारह और पंद्रह का चतुर्थ अनुपात ज्ञात करना है। चतुर्थ मतलब चौथा, तो यानी यहाँ आपको x मानना पड़ेगा चौथी संख्या के जगह पर। और फिर आपका क्या आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आपका आ जाएगा option number C sixty. Next question है सोलह और चालीस का तृतीय अनुपाती ज्ञात करें, तो इसका आंसर आपको जब बीच में आप x मानेंगे, ठीक है, तो फिर इसका आंसर क्या निकल करके आएगा हंड्रेड। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आप रख के देखिए इसकी वैल्यू। छः और चौवन का मध्यानुपाती, मध्यानुपाती ज्ञात करना मैंने आपको सिखाया था, ठीक है, इसी प्रकार से करेंगे, ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। सभी प्रश्न समाप्त होते हैं आपके फिफ्थ असाइनमेंट के, एक और बाकी रह जाता है जो हमें इसी वीडियो में पूरा करना है और फिर बाकी बचे कल पूरा करेंगे। ओके फ्रेंड्स, चलिए इसको सबमिट करते हैं और अपने डाटा को सर्वर पर भेजते हैं, अपना स्कोर चेक करेंगे फिर कि कितने प्रश्नों के हमने सही उत्तर दिए हैं। ये देखिए गाइस, हमने सभी क्वेश्चन को एकदम बिल्कुल सही किया है, ठीक है। अब चलिए बारी आती है आपके छठे नंबर के असाइनमेंट्स की, मैथ्स के। बाकी सभी सब्जेक्ट के मैं आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ, आप ज़रूर देखिए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, या फिर आप आपको मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी प्लेलिस्ट का लिंक, वहाँ से आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में जा करके सभी असाइनमेंट्स को देख सकते हैं। ओके, और हाँ गाइज, यदि आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन करें। आपको कमेंट बॉक्स में ही उसका लिंक पिन करके मैं आपको दूंगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं डायरेक्टली टेलीग्राम ग्रुप को।
वहाँ पर आपको असाइनमेंट्स या फिर जितने भी बाकी इन्फॉर्मेशन होती है सभी वहाँ पर आपके साथ सबसे पहले शेयर की जाती है। तो सभी चीज़ों का लाभ उठाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। चलिए अब छठा मॉड्यूल आ गया है आपका, इसको पूरा करते हैं बहुत ही तेज़ी के साथ। यहाँ आपसे गाइस पूछा गया है यदि a बराबर दस है तो ए स्क्वायर बराबर कितना होगा। ये स्क्वायर है, यहाँ पर प्रिंटिंग मिस्टेक है गाइस, ठीक है। स्क्वायर मानेंगे आप तभी आप अपने क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो यदि a की वैल्यू कितनी दी गई है टेन, ए स्क्वायर की कितनी हो जाएगी, तो जब ए स्क्वायर यानी दस गुना दस करना, क्योंकि a की वैल्यू दस दी गई है, कितना आ जाएगा, दस गुने दस करेंगे तो आपका सौ आ जाएगा, यानी इसका आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हंड्रेड, बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। इसमें आपसे पूछा गया है यदि बत्तीस बराबर टू एक्स हो तो x का मान बताइए। तो कितना हो जाएगा, जब आप टू एक्स बराबर दिया गया है, x की वैल्यू आपको निकालनी है तो क्या करेंगे, दो इसके भाग में चला जाएगा और आंसर क्या आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। लेकिन आपको ऑप्शन में सोलह नहीं दिया गया है, यानी ये आपका क्वेश्चन दोस्तों गलत है। अगर आप चाहें तो इनमें से कोई सा ऑप्शन चुन सकते हैं छोड़ने के बजाय, या फिर स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन तो आपको सारे गलत ही दिए गए हैं। आप चाहे तो करके देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम इसको स्किप कर देते हैं क्योंकि आंसर हमारा मैच नहीं हो रहा है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है इकसठ गुना इकसठ गुना इकसठ इकसठ गुना इकसठ, इस तरीके से आपको इनका घातांकीय रूप आपको लिखना है जिसमें घात लगी हुई हो। तो इकसठ कितनी बार आया हुआ है, देखिए इकसठ कितनी बार आया हुआ है, काउंट करते हैं one two three four five, यानी कितनी होगी इसकी घात, पाँच होगी। अब देखिए कहाँ है ऑप्शन में, ये दोस्तों घात दी गई है, जो यहाँ लास्ट का अंक है ना ये घात है, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है। तो कहाँ है इकसठ की घात पाँच, ऑप्शन नंबर डी में है, तो यही इसका सही हो जाएगा, इकसठ की घात पाँच, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है जिसमें आपसे यहाँ वैल्यू दी गई है कि माइनस टू की पावर फाइव, फाइव है ये पावर है, जो फाइव दिया गया है ना ये पावर है, और आगे डिवाइड माइनस टू की पावर एट। अब इसको सोल्व करेंगे, इसको सोल्व करके देखिए क्या आएगा आपका आंसर, इसका आएगा माइनस वन अपॉन एट, ये वाला आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें आपसे आगे क्या पूछा गया है, इसी तरह का एक और क्वेश्चन दे दिया गया है, इसका आंसर आपका वन आ जाएगा, ठीक है। आप सोल्व करके देखेंगे तो बिल्कुल सही से आप कर पाएंगे। आगे आपसे पूछा गया है रिक्त स्थान को भरिए, यदि अठारह गुना छहत्तर बराबर होगा कि छः की गुणा आप कि, किस में करेंगे जो इक्वल आ जाए दोनों, ठीक है। तो इसकी जब हम गुणा करेंगे दोस्तों इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपका मैच नहीं होगा, क्योंकि आपको इतनी बड़ी वैल्यू यहाँ पर दी ही नहीं गई है कि जो यहाँ पर हम पुट करें, ठीक है, और वो इसके बराबर आ जाए, यानी इसके जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं ये सभी गलत दिए गए हैं। तो हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर इस क्वेश्चन को छोड़ना होगा, या स्किप कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इनमें से कोई से भी एक टिक करके आगे बढ़ सकते हैं।
ठीक है, तो चलिए हम छोड़ने के बजाय इसमें से लास्ट ऑप्शन टिक कर देते हैं। बाकी हम दो क्वेश्चन अब तक छोड़ चुके हैं जिनके ऑप्शंस गलत थे। कोई बात नहीं है, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, हम अपनी तरफ से सभी प्रश्नों को बिल्कुल सही उत्तर देंगे। अगर यहाँ पर प्रिंटिंग मिस्टेक है तो उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या दिया गया है। यहाँ पर भी आपसे मान पूछा गया है, इसको सोल्व करने के लिए कहा गया है। चलिए करते हैं। यहाँ पर आपको ये फिर से घात दी गई है, लेकिन घात की तरह से लिखा नहीं है, फिर से प्रिंटिंग मिस्टेक है। लेकिन जब आप इसको सोल्व करेंगे आपको फिर भी इनमें से कोई भी आंसर मैच नहीं होने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर दो जगह तो सेम ही आंसर है। आप चलिए इनमें से हम नाइन टिक कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका आपका आंसर आने नहीं वाला, आप करके देख लीजिएगा, बिल्कुल भी इनमें से कोई मैच नहीं होगा। तो छोड़ने के बजाय हमने एक चुन लिया है। और यहाँ फिर से उससे भी बड़ी मिस्टेक, यहाँ पर आपको चारों ऑप्शन दोबारा से सेम दे दी गई है। आप बताइए क्या कर सकते हैं इसमें, सभी प्रश्नों में इस तरीके से मैथ्स में तो इतनी ज़्यादा ही मिस्टेक आ रही है, क्या ही कहें। चलिए आप चाहे तो चूज़ कर सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं, हम इसको छोड़ ही देते हैं। जब इस तरह से प्रश्न के सभी उत्तर बराबर दे दिए गए हैं तो कौन सा आंसर सही होगा, वैसे भी फिफ्टी नाइन तो आना ही नहीं है इसका। चलिए आगे चलते हैं, जो उनसे जो क्वेश्चन सही है सिर्फ उनको करते हैं, ठीक है। अभी पीछे तो हम कर ही कर ही चुके हैं दो क्वेश्चन ऐसे जिनको सही नहीं दिया गया था, लेकिन चलिए फिर भी अगर आ ही गया है तो अब बात करते हैं। चौंतीस का मान क्या होगा दोस्तों, ये चौंतीस नहीं है, फिर से यहाँ गलती दी गई है, तीन की पावर चार है। तो तीन की पावर चार का मतलब क्या होता है, तीन की चार बार गुना। तो तीन की जब चार बार गुना करते हैं तो क्या आएगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस तिया इक्यासी, यानी इसका क्वेश्चन ऑप्शन कौन सा है, इक्यासी सी। चलिए खैर ये आपका सही हुआ, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये आपसे यहाँ पूछा गया है बार एक सौ अट्ठाईस का घातांकीय रूप। यदि एक सौ अट्ठाईस को घातांकीय रूप आपको देना है तो क्या लिखेंगे, आपको यहाँ पर दो की गुणा सात बार करनी होगी तो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। तो दो की पावर सात लिखना होगा, कहने का अर्थ ये है सीधा सीधा, कहाँ है दो की पावर सात, ये है, ये भले ही सत्ताईस हो लेकिन आप ये सात जो है इसकी पावर में है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर गाइज हमने स्किप तो चार करने थे लेकिन हमने दो ही किए, दो बाकी ऐसे ही तुक्के से लगा दिए हैं क्योंकि ऑप्शन गलत थे उन दोनों क्वेश्चन के भी। कोई बात नहीं, इसमें से आपके देखते हैं जितने हमने क्वेश्चन किए उनमें से हमारे कितना स्कोर हो पाता है। दो क्वेश्चन तो ऑलरेडी गलत मिलेंगे आपको इसमें, अगर वो रीड कर पाता है सर्वर तो कोई बात नहीं है। लो चलिए, जितने हमने वे दो क्वेश्चन गलत थे लेकिन उनका तुक्के से आंसर लगाया वो ठीक हो गया है, कोई बात नहीं, आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन गलत था लेकिन हमने फिर भी टिक किया और उसने सही रीड कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए कुछ तो ठीक हुआ।
अब परेशान होने वाली बात नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है, अगर इस तरीके से होता है, क्योंकि ऐप में बहुत सारी मिस्टेक्स है। इसमें मैथ्स वाले असाइनमेंट असाइनमेंट में तो खास करके काफ़ी चीज़ें गलत दी गई है, लेकिन कोई बात नहीं है। अब चलिए दोस्तों, हमें छः ही असाइनमेंट आज की वीडियो में कंप्लीट करने थे, हमने छः असाइनमेंट्स पूरे कर लिए हैं। तो अगर दोस्तों आपको हेल्पफुल लग रही है वीडियो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है, और अपने मित्रों को भी बताइए कि यहाँ पर आपको सभी असाइनमेंट्स कंप्लीट कराए जा रहे हैं। और इसके बाद आपकी जो बचे हुए सब्जेक्ट्स हैं जैसे कंप्यूटर, संस्कृत और आपका समावे आपका जो सोशल स्टडीज़ वाला सब्जेक्ट है वो भी आपका कराया जाएगा, ठीक है, सामाजिक अध्ययन, उन सभी की क्लासेस आपकी रेगुलर चलेगी। और मैथ्स की, समावेशी शिक्षा और बाकी बात करें आपकी शैक्षिक मूल्यांकन और विज्ञान, इनकी तो क्लासेस आपकी चल ही रही है चैनल पर। तो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपसे फिर से मुलाकात होगी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।